अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है या फिर आपकी जो स्कैल्प है वो बहुत ज़्यादा ऑयली है, जिसकी वजह से आपको hair fall हो रहा है, तो इन सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। और साथ में ये सारे प्रॉब्लम को रोकने के लिए आपको कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए और कैसे यूज़ करना चाहिए, वो सारे डिटेल मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए अपना वीडियो शुरू करते हैं। Let's go. Hi my beauties, welcome back to my YouTube channel. सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे बालों में डैंड्रफ होता कैसे है। जब भी हम घर से बाहर जाते हैं ना तो बहुत सारे धूल मिट्टी हमारे स्कैल्प में आके बैठ जाते हैं और जब पसीना होता है ना तो वो धूल मिट्टी को ना वो जड़ों में बहुत गंदी तरीके से जमा देता है। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि डेली तो शैम्पू करते नहीं हैं या फिर अगर शैम्पू करते भी हैं तो बहुत जल्दी जल्दी में करते हैं, जिससे प्रॉपर वे से ना वो स्कैल्प क्लियर नहीं हो पाता है। और डे बाय डे जब वो गंदगी आपके स्कैल्प में बैठती रहती है, जो भी धूल मिट्टी है पसीने के साथ ना हर रोज़ वो बैठती रहती है, तो परत बाय परत जम के वो डैंड्रफ बन जाती है। तो इसीलिए इस डैंड्रफ से बचने के लिए कुछ मैं आसान टिप्स भी बताऊंगी, उसके बाद आपको मैं प्रोडक्ट सजेस्ट करूंगी। सबसे पहले अगर आपकी जो स्कैल्प है वो बहुत ज़्यादा ऑयली है या फिर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो प्लीज़ आप जो ऑयल मसाज करते हो ना अपने हेड में, उसे ना ओवरनाइट कभी मत सोचना। ऑयल मसाज करो लेकिन कुछ घंटे के लिए रख के फिर अपने बालों को ना हल्के गुनगुने पानी से वॉश कर लो, जिससे वो ऑयल आपके स्कैल्प में ना रहे। मार्केट में ऐसे बहुत सारे शैम्पू है जिसके इंग्रेडिएंट लिस्ट हम कभी नहीं पढ़ते हैं, नॉर्मली उसे लेके हम यूज़ कर लेते हैं। हम ये भी नहीं देखते हैं कि हमारे स्कैल्प कैसा है या फिर हमें डैंड्रफ की प्रॉब्लम है या फिर स्कैल्प ऑयली है, वो हम कुछ ध्यान नहीं देते हैं, बस शैम्पू लेके यूज़ कर लेते हैं। तो जब भी आप कोई शैम्पू यूज़ करें तो उसके पीछे आप इंग्रेडिएंट एक बार चेक कर ले और आपका स्कैल्प किस टाइप का है, ड्राई है या फिर ऑयली है और साथ में डैंड्रफ वाली है, तो वो चेक करके उसके बाद ही ले। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है या फिर आपकी स्कैल्प ऑयली है तो हमेशा जब भी आप शैम्पू करते हो ना तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ ना करें। सबसे आसान तरीका होता है शैम्पू करने का, आप एक बाउल में पानी ले लो, उसमें शैम्पू को मिक्स करो, उसके बाद अपने बालों में या स्कैल्प में अच्छे से अप्लाई करो, क्योंकि शैम्पू जो होता है ना वो बहुत ही मिल्की टेक्सचर में होता है और बहुत ही क्रीमी फॉर्मेट में होता है। तो उसे अगर आप सीधे डायरेक्ट स्कैल्प में लगाओगे ना तो वो आपके ऑयल को ना और ज़्यादा बढ़ा देता है और साथ में जो आपके डैंड्रफ होता है ना उसको और बैठा देता है। तो इसीलिए सबसे पहले शैम्पू को पानी में मिक्स करो, उसके बाद अप्लाई करो, उससे आपकी जो हेड है ना और साथ में जो स्कैल्प है वो बहुत अच्छी तरीके से वॉश हो जाता है। अब बात करते हैं कि hair fall क्यों होता है। hair fall होने की जो सबसे मेन वजह होती है वो है आपका डैंड्रफ का होना, ऑयली स्कैल्प का होना और साथ में अगर आपका कोई ट्रीटमेंट चल रहा है जिसके कारण आप रोजाना बहुत सारे मेडिसिन लेते हो उसके कारण भी होता है। और अगर आप हेल्दी फूड नहीं ले रहे हो, सही से प्रॉपर वे से अपनी नींद भी पूरी नहीं कर रहे हो, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हो, उसके कारण भी आपका hair fall हो सकता है। इसलिए कहते हैं कि हेल्दी स्किन हो या फिर अच्छे बालों के लिए ना एक हेल्दी लाइफस्टाइल का होना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कुछ बेस्ट हेयर केयर प्रोडक्ट के बारे में। सबसे पहला जो प्रोडक्ट मैं आपको सजेस्ट करूंगी वो है anti dandruff shampoo, और वो जिस ब्रांड का है उसका नाम है सेबामेड का ये anti dandruff shampoo. ये आपके स्कैल्प का जो ऑयल है ना उसे अच्छी तरीके से रिमूव करता है, साथ में आपको डैंड्रफ को भी कम करेगा। तो जैसे ही आपकी जो स्कैल्प है वो डैंड्रफ फ्री हो जाएगी, ऑयल फ्री हो जाएगी, तो जाहिर सी बात है आपका hair fall भी कम हो जाएगा। इस शैम्पू की खास बात यह है ना कि आपके स्कैल्प को ना ये हेल्दी रखता है। अगर आपके स्कैल्प में बहुत खुजली सी होने लगती है, हमेशा रेडनेस से थोड़े थोड़े घमौरिया टाइप के होते हैं ना, उसके लिए भी ये शैम्पू बहुत ही बेस्ट माना जाता है। तो एक बार आप ट्राई करके देखना, अगर आप डैंड्रफ और खुजली की वजह से परेशान हो तो इसे आप ज़रूर ट्राई करना। इसके अलावा भी कुछ और बेस्ट शैम्पू है जिसके पिक मैंने साइड में लगा दी है, आप चाहे तो डैंड्रफ के लिए उसे भी यूज़ करके देख सकते हो। anti dandruff shampoo के बाद मैं आपको एक शैम्पू सजेस्ट करूँगी जो कि hair fall कंट्रोल करने में बहुत ही बेस्ट है और साथ में hair में ना एक नेचुरल शाइन सा लाता है। वो है आपका लव ब्यूटी एंड प्लैनेट का onion black seed with patchouli hair oil control shampoo. ये बहुत ही बेस्ट काम करता है हर hair टाइप पे, स्पेशली hair fall को बहुत अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है और इस पर आपको और भी अलग अलग रेंज के मिल जाएंगे, तो आपकी जो hair टाइप है उस हिसाब से इसके अलावा कोई और भी ट्राई करके आप देख सकते हो। इसके सबसे बेस्ट बात यह है कि ये सल्फेट फ्री है, पैराबेन फ्री है और साथ में वीगन भी है। और इसकी एक छोटी बॉटल भी आती है नायका पे, तो आप चाहे तो वो छोटा बॉटल ट्राई करके देख सकते हो, अगर आपको अच्छा लगे उसके बाद ही ये बड़ा वाला 400 हंड्रेड एम एल की बॉटल परचेस करना। इसके साथ आपको इसका कंडीशनर भी मिल जाएगा, तो आप जब भी ये शैम्पू परचेस करना ना तो उसके साथ कंडीशनर ज़रूर लेना, क्योंकि शैम्पू के बाद जब आपके बाल जो है ना या फिर स्कैल्प ड्राई हो जाते हैं ना तो उसके बाद आपके लिए एक अच्छा कंडीशनर होना बहुत ज़रूरी है। बात करते हैं एक hair रीग्रोथ टॉनिक के बारे में जिसके रिव्यू बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, जिन्होंने भी उसे यूज़ किया है ना उसके रिजल्ट काफ़ी अच्छे मिले हैं और साथ में बेस्ट सेलर भी है। वो है आपका मिनिमलिस्ट का ये 18% hair ग्रोथ एक्टिव। ये एक hair सीरम है, लेकिन ये इसका जो टेक्सचर है ना वो थोड़ा सा ऑयली है। जब इसे आप अप्लाई करते हो ना थोड़ा सा आपको स्कैल्प ऑयली लगेगा, लेकिन इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। hair रीग्रोथ करने में ये बहुत ही बेस्ट है, लेकिन उसके लिए ये आपको कंटिन्यू दो से तीन महीना यूज़ करना पड़ेगा। इसे मैंने अभी दो महीना नहीं हुआ यूज़ कर रही हूँ और जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ, पहला बॉटल मैंने यूज़ किया है, दूसरा भी कर लिया है, तीसरा भी कर लिया है। साथ में जब मैंने नायका का सेल आया था ना तो उसमें से मैंने ऑलरेडी एक रिस्टॉक करके रखा है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट में मिल रहा था तो मैंने इसलिए रिस्टॉक किया था इसको। और जैसा हम सब भी करते हैं ना, जब भी सेल आता है तो अपनी सारी जो फेवरेट चीज़ें हैं वो रिस्टॉक करते हैं। इसमें ड्रॉपर लगा हुआ है, इस ड्रॉप से आपको स्कैल्प में बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई करना है और साथ में आपको पूरी रात ये छोड़ देना है। जब आप सुबह उठोगे तो अच्छी तरीके से शैम्पू कर लेना और कुछ महीने यूज़ करने के बाद आपको इसका रिजल्ट खुद ही देखने को मिलेगा। तो अगर आप अपने लिए कोई बेस्ट hair रीग्रोथ सीरम ढूंढ रहे हो तो इसे ट्राई करके देखना। तो ये थे मेरे वो कुछ हेयर कंट्रोल ऑयल, शैम्पू और टॉनिक। अब बात करती हूँ एक hair सीरम के बारे में, क्योंकि जब आप शैम्पू कंडीशनर करके निकलते हो और अगर आप शूट करते हो या फिर कोई भी आप हेयर स्टाइलिंग करते हो तो उससे पहले एक hair सीरम यूज़ करना बहुत बेस्ट होता है आपके बालों के लिए। हमेशा याद रखना, कोई भी हेयर स्टाइल करने से पहले, कोई भी हीट मशीन अपने बालों में अप्लाई करने से पहले सीरम यूज़ करना, उसके बाद हीट प्रोटेक्शन यूज़ करना, उसके बाद ही कोई आयरनिंग मशीन यूज़ करना या फिर कर्ली मशीन यूज़ करना। तो सबसे बेस्ट जो मुझे लगता है hair सीरम बेस्ट सेलर है, चाहे वो इंडियन मार्केट हो या फिर इंटरनेशनल मार्केट हो, वो है आपका लॉरियल का ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी hair सीरम। इसका एक नया बॉटल भी आया है, न्यू लॉन्च भी हुआ है, उसे भी ट्राई करके देख सकते हो। बाकी इसे लॉन्च हुए शायद एक दो साल हो गए हैं, बहुत अच्छा काम करता है, ऑयल टेक्सचर पे आता है, लेकिन आपको ना वो बाल ऑयली सा बिल्कुल भी नहीं लगेगा, बहुत नेचुरल सा शाइन आता है। और साथ में आपको अगर वो उलझने की दिक्कत होती है ना बालों में कि आपके बाल बहुत जल्दी उलझ जाते हैं, तो वो भी नहीं होगा ये सीरम अप्लाई करने के बाद। इसका छोटा बॉटल भी आता है, वो भी आप ट्राई करके देख सकते हो, वरना आप इसका बड़ा बॉटल लोगे तो शायद आपको कुछ डिस्काउंट भी मिलेगा नायका पे, एक बार चेक करके आप देख लेना। ये सारे hair प्रोडक्ट के साथ दो प्रोडक्ट ऐसे हैं जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। सबसे पहला है वो आपका ये वुडन कॉम। हमेशा वुडन कॉम यूज़ करना, वो हमारे बालों के लिए, हमारे स्कैल्प के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। उसके बाद जब भी आप कोई रबर बैंड यूज़ करते हो ना, वो अगर सिल्क का हो ना तो वो सबसे बेस्ट होता है बालों के लिए, क्योंकि उसमें ना आपके बाल ना उलझते हैं, बहुत आसानी से खुल जाते हैं और लगा भी सकते हो। और जैसे ही आपके बाल उलझेंगे नहीं तो hair fall ऑटोमेटिक थोड़ा कम हो ही जाएगा। तो हमेशा इन दोनों को अपने बैग में हो या फिर आप अपने ड्रेसिंग टेबल में इसे ज़रूर रखना। तो ये थे वो डैंड्रफ और हेयर फॉल रोकने के कुछ सोल्यूशन के साथ साथ कुछ hair care product. I hope कि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रहा होगा। इस वीडियो में मैंने आपको जितने सारे प्रोडक्ट दिखाए ना उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप चाहें तो उस लिंक से क्लिक करके परचेस भी कर सकते हो, ऐड टू कार्ट करके भी रख सकते हो, या फिर आप अपने आसपास किसी भी ब्यूटी शॉप से भी ले सकते हो। मिलती हूँ बहुत जल्द ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Bye, love you all.